Hello gorgeous people, welcome to GloriousZindagi. Well, आज हम बनाने जा रहे हैं हम सभी की फेवरेट भिंडी। तो भिंडी जो है मोस्टली हमें आसानी से भिंडी गोभी ये सब मिलते रहते हैं, तो बनाना भी जल्दी जल्दी पड़ती है। तो थोड़ा सा उसको अगर चेंज करके थोड़े से मसालों में इधर उधर हेर फेर करके <laughs> बनाएं तो टेस्ट बदल जाता है। वेल, तो इसके लिए मैंने ये किया है कि सरसों का तेल जो है उसको अच्छे से स्मोक कर लिया है, हीट कर लिया है और दो बड़े प्याज लेके उन्हें नॉर्मल फ्राई कर लिया, बहुत डार्क ब्राउन नहीं किया है because वो भिंडी के साथ भी फ्राई होने जा रही हैं। और अब मैं भिंडी और प्याज को सरसों के तेल में फ्राई कर रही हूँ। ओके, और अभी इसमें मैं कोई मसाला ऐड नहीं करूँगी और थोड़ा सा इसको इसी जगह फ्राई करते हुए और थोड़ा पकाऊंगी और इनको टेंडर कर लूँगी, लिड लगा दूँगी और थोड़ा सा सॉफ्ट कर लूँगी। आ, उसके बाद क्या करना है हमें, बहुत सिंपल सा है, बस 10-15 मिनट में बन के, मतलब 10-15 मिनट में इवन गल के आपके डिश आउट आप कर सकते हो, ऐसे आसानी से तैयार हो जाएंगी। अभी ये देखें अनियन साथ में काफ़ी ब्राउन हो गया ना ये, तो अब इनको मैं हटा ले रही हूँ। ऑयल का मैं ऐसा कुछ वो नहीं सोच रही हूँ कि जी ऑयल वो सब भिंडी वापस ले ही आएगी सब्ज़ी में। यहाँ जो थोड़ा सा था मैंने और एक स्पून ऑयल लिया, थोड़ा उससे बचा हुआ था, उसमें मैंने ज़ीरा डाला है और हींग डाली है, ठीक है, अ पिंच ऑफ ये जो है ये हींग हो गई और थोड़ा ज़ीरा। आप सब अपने अंदाज से ही इस चीज़ को ले सकते हो। अब मैंने ये गार्लिक चॉप किया हुआ है, लहसुन और हरी मिर्च, इसको मैं इनके साथ डाल दे रही हूँ। इसकी बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। आ, तीन चीज़ों का स्पेशली ख़ास तौर से हींग और लहसुन की और हरी मिर्च की। साथ में मैंने अभी देखिए इसमें अदरक पेस्ट डाल दिया था हाफ स्पून, और अब एक बड़ा टमाटर लेकर मैंने इसमें कट करके डाल दिया और उसको थोड़ा सॉफ्ट कर लिया। यहाँ मैंने आधा चम्मच हल्दी का पेस्ट डाला है, कच्ची हल्दी का, मतलब आप पाउडर फॉर्म में डाल सकते हो, मैं ऐसे यूज़ करती हूँ इसलिए मैंने ऐसे डाल दिया, ये कोई रेसिपी की रिक्वायरमेंट नहीं है। ओके, तो अब थोड़ा सा पानी डाला और यहाँ बस वही नॉर्मल से मसाले हम अपने इसमें ऐड कर लेंगे। आज कैमरा हिल रहा है क्योंकि थोड़ा सा वो जो है स्टैंड वो टूट गया है, तो, तो अब यहाँ मैंने पानी लिया और इसमें मैंने थोड़ी सी नमक, मिर्च और ये धनिया पाउडर घर का बना हुआ डाल लिया। मिर्च भी मैंने थोड़ी ली क्योंकि हरी मिर्च ऐड की है और मेरे यहाँ मिर्च कम खाई जाती है। Then अब थोड़े से टमाटर भी गल गए हैं, मसाला भी भुन गया है और इस स्टेज पे अब हम यहाँ पर इसमें थोड़ा सा दही ऐड करेंगे। ठीक है, थोड़ा मैंने स्लो कर लिया है गैस, ओ सॉरी, इंडक्शन को। और अब ये मैंने चार पाँच चम्मच इसमें इस तरह से दही ऐड कर दिया है। अब मैं इसको भी भून लूँगी। मसाला ऑलमोस्ट हमारा तैयार हो चुका है और इसमें मतलब दही के डालने से एक थोड़ा सारा खटास जो है वो बहुत तेज़ वाली ना हो के थोड़ी मीठी ही रहती है, क्योंकि आजकल टमाटर भी इतने खट्टे नहीं होते। और यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून ये क्रीम यानी डाली है, आप क्रीम डाल सकते हैं और घर की मलाई भी डाल सकते हैं। मैंने खैर घर की मलाई ही डाली है, जो घर में हम लोग निकालते हैं दूध से, वो मैंने डाल दी है। मसाला आप देख रहे हैं कितना बढ़िया सा उम्दा होकर ये भुन रहा है, घी तेल सब कुछ निकल कर आ चुका है। और अब मैंने इसमें भिंडियाँ डाल दी हैं, जो उनमें तेल है वो भी सब्ज़ी में आने वाला है। और जो ये अनियन है ये टमाटर और दही की हल्की सी उस खटास के साथ गलने वाली है अच्छे से होकर। कोई पानी हम यहाँ यूज़ नहीं करेंगे, कुछ नहीं, सिर्फ भिंडियों को हम ऐसे ही पकाएंगे, क्योंकि भिंडियाँ हमने पहले भी गला ली थी। थोड़ी देर पकाने के बाद अब मैं इसे डिश आउट कर रही हूँ। बहुत tasty बनी। अगर आपको ये पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। थोड़ी सी गार्निशिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अपना ध्यान रखिएगा। बाय।